मॉस्को में हुए आतंकवादी हमले की pm modi ने की निंदा, कहा भारत इस दुख की घड़ी में रूस के साथ खड़ा। मॉस्को में कॉन्सर्ट के दौरान आतंकवादी हमला, आतंकवादियों ने लोगों पर की अंधाधुंध गोलीबारी, हमले में 60 से ज्यादा लोगों की मौत। आज दिल्ली में होगी बीजेपी सीईसी की अहम बैठक, यूपी की 24 लोकसभा सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का हो सकता है ऐलान। केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध पर सड़कों पर उतरी आप, आज करेंगे बड़ा विरोध प्रदर्शन, 6 दिन के रिमांड पर दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर संजय राउत ने बीजेपी को घेरा, कहा इस देश में कोई सुरक्षित नहीं। टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा के कई लोकेशन पर सीबीआई की रेड, पैसे लेकर सवाल पूछने का मामला। बंगाल के मंत्री चंद्रनाथ सिन्हा पर ईडी ने कसा शिकंजा, टीचर भर्ती घोटाले में रेड, 40 लाख कैश बरामद। केरल सीएम पिनाराई विजयन ने विदेश मंत्री को लिखी चिट्ठी, रूस में फंसे 3 छात्रों को वापस लाने में मदद मांगी। हिमाचल में बड़े खेला की तैयारी, आज बीजेपी में शामिल हो सकते हैं कांग्रेस के बागी विधायक। आईपीएल 2024 का पहला मैच, चेन्नई सुपर किंग्स ने आरसीबी को 6 विकेट से हराया।